Hi, this is Prem, educational hikes के इनोवेशन से भरी एक और धमाकेदार वीडियो में आपका स्वागत है। वैसे तो हमने इस चैप्टर में सब कुछ पढ़ लिया है, एटम कैसा दिखता है इस चीज से लेकर एटम के अंदर पाए जाने वाले सब एटॉमिक पार्टिकल्स, इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स के बारे में आपको क्लास नाइन तक जितना कुछ जानना था वो सब कुछ हमने पढ़ रखा है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो, इलेक्ट्रॉनिक डिस्ट्रीब्यूशन हो या एटम की वैलेंसी कैसे उसे दूसरे एटम से बॉन्डिंग बनाने में मदद करती है, ये सब कुछ हमने इसी चैप्टर में पढ़ा है। अब तक की कहानी आप part one of this chapter and part two of this chapter में जाकर देख सकते हो। ऊपर इंफॉर्मेशन बटन या डिस्क्रिप्शन बॉक्स से उन दोनों वीडियोस की आपको लिंक मिल जाएगी। बात करते हैं इस वीडियो की। इस वीडियो में हम चार बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें पढ़ेंगे। एटॉमिक नंबर क्या है, मास नंबर क्या है, आइसोटोप्स एंड आइसोबार्स। इन चारों चीजों का नाम आपने सुना होगा, केमिस्ट्री के बेसिक्स हैं। वीडियो लास्ट तक देखना, आपको सब कुछ समझ में आने वाला है। और अगर आप पहली बार मुझे देख रहे हो ना, तो वीडियो देखने के बाद अगर पसंद आए तभी चैनल को सब्सक्राइब करना। आप हमें सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी फॉलो कर सकते हो। So are you ready? Let's get started. Hey champions, welcome to computer screen. इस वीडियो में ना हम चार बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें पढ़ेंगे। एक तो एटॉमिक नंबर क्या है, कैसे कैलकुलेट करते हैं, मास नंबर क्या है, आइसोटोप्स और आइसोबार्स क्या है। और इतनी आसान भाषा में समझेंगे ना, आपने कभी नहीं सोचा होगा कि atomic number, mass number, isotopes, isobars इतने इजी होते हैं। नाम बहुत हवा बना के रखा है, ओ आइसोटोप्स, आइसोबार, लेकिन है क्या ये? बहुत ही आसान चीज है, चुटकियों में समझा दूंगा तुम्हें। चलो, तो सबसे पहला टॉपिक है four point five point one, atomic number किसे कहते हैं। एटॉमिक नंबर बहुत ही आसान भाषा में अगर हम समझाना चाहें आपको ना, तो हम ऐसे कह सकते हैं कि एटॉमिक नंबर मतलब total number of protons in an atom. आपको पता है कोई भी एटम है, कोई भी एटम है, एटम का क्या होता है, एटम के बीच में होता है न्यूक्लियस, और न्यूक्लियस में दो चीजें पाई जाती हैं, एक तो होता है प्रोटॉन और दूसरा क्या होता है, जल्दी बताओ फटाफट, न्यूट्रॉन्स। पढ़ाया था, भूल गए क्या यार, भूल गए क्या? नहीं भूले हो ना, याद है ना। तो न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है, प्रोटॉन होता है, न्यूट्रॉन्स होता है। अब भैया कोई भी एक एटम है, उस एटम के अंदर कितने प्रोटॉन्स हैं, बस यही हमें बताता है एटॉमिक नंबर। फॉर एग्जाम्पल कोई एटम है, इसके अंदर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स मान लो दस है, तो इसका एटॉमिक नंबर कितना हो जाएगा, यस दस हो जाएगा। ठीक है, चलो जैसे ये वाला एटम आपको दिख रहा है, इस एटम में कितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स हैं, एक, दो, तीन, चार। प्रोटॉन मतलब पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। तो इस एटम में आपको साफ साफ दिख रहा है एक, दो, तीन, चार प्रोटॉन्स हैं, तो इसका एटॉमिक नंबर कितना हो जाएगा, यस एग्जैक्टली एटॉमिक नंबर चार हो जाएगा। ठीक है, और जैसे और एग्जांपल लेते हैं, ऑक्सीजन ले लेते हैं।
ऑक्सीजन एटम के न्यूक्लियस में ना कितने प्रोटॉन्स होते हैं आपको पता है? आठ प्रोटॉन्स होते हैं। तो इसका एटॉमिक नंबर अगर हमें कैलकुलेट करना हुआ तो कितना हो जाएगा? आठ हो जाएगा। नाइट्रोजन, नाइट्रोजन के न्यूक्लियस में ना सात प्रोटॉन्स होते हैं, तो इसका एटॉमिक नंबर कितना हो जाएगा? सात हो जाएगा। ठीक है, तो कितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स अवेलेबल हैं एटम के अंदर, बस वही बताते हैं उस एटम का एटॉमिक नंबर। ठीक है, it is denoted by Z। जैसे हर चीज का अपना एक साइन होता है, प्रोटॉन्स को हम P पॉजिटिव से रिप्रेजेंट करते हैं, इलेक्ट्रॉन्स को हम E निगेटिव से और न्यूट्रॉन्स को हम N से, बिल्कुल वैसे ही एटॉमिक नंबर को हम Z से रिप्रेजेंट करते हैं। हर बार हम एटॉमिक नंबर तो लिखेंगे नहीं। फॉर एग्जाम्पल तुम्हें कह दिया गया कि भैया ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर लिखो, तो तुम सीधा लिख सकते हो Z equal to eight, लोग समझ जाएंगे एटॉमिक नंबर मतलब Z। ठीक है, समझ में आया? तो Z equal to four, या तो हम एटॉमिक नंबर लिखें या Z लिखें, एक ही मतलब हुआ। ओके, एक और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज क्या है, वो ये है कि all atoms of an element have the same atomic number. समझ पा रहे हो? मतलब कोई भी एक एलिमेंट है, जैसे ये ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन क्या है? ये पीरियोडिक टेबल का एक एलिमेंट है, पता है। अच्छा, इस एलिमेंट के अंदर जितने एटम्स होंगे, ऑल एटम्स, जितने भी एटम्स इस एलिमेंट के अंदर होंगे, इन सभी एटम्स का एटॉमिक नंबर हमेशा सेम होता है। जैसे ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर हमें पता है कितना है, ऑक्सीजन के किसी एक एटम का एटॉमिक नंबर आठ होता है, तो ऐसा तो है नहीं कि दूसरे एटम का नौ हो जाएगा, तीसरे एटम का दस हो जाएगा। ठीक है, ये अगर ऑक्सीजन है तो इसका एटॉमिक नंबर फिक्स है, क्या है? आठ है। ठीक है, किसी भी एलिमेंट की पहचान होती है एटॉमिक नंबर, हम उसके एटॉमिक नंबर से पहचानते हैं कि ये कौन सा एलिमेंट है। जैसे हाइड्रोजन का जो एटॉमिक नंबर है वो वन है ना, तो हम हमेशा हाइड्रोजन को वन से पहचानते हैं। और हाइड्रोजन के पास चाहे एक एटम हो चाहे दस एटम हो, इन दोनों का एटॉमिक नंबर एक ही होगा। जैसे ऑक्सीजन, इसका जो एटॉमिक नंबर है ये आठ है, तो इसके दूसरे वाले एटम का भी एटॉमिक नंबर आठ होगा, तीसरे वाले भी एटॉमिक नंबर आठ होगा। इसके अंदर जितने भी एटम्स हैं इन सभी का एटॉमिक नंबर कितना होगा? आठ होगा। तो ये बहुत ज्यादा जरूरी चीज थी, ठीक है। अच्छा, एक और चीज समझते हैं, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि ऑक्सीजन के अंदर कितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स हैं, आठ हैं, तो इसका जो एटॉमिक नंबर होगा वो कितना हो जाएगा? आठ हो जाएगा। क्यों? क्योंकि भैया सीधा सा मतलब है कि जहां पर हमें प्रोटॉन्स की संख्या पता चल गई वहां पर हम एटॉमिक नंबर बहुत ही आसानी से निकाल लेंगे। जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स उतना ही उसका एटॉमिक नंबर। अच्छा, एक और बहुत जरूरी चीज है कि elements are defined by the number of protons they possesses. मैंने आपको बताया ना, हर एलिमेंट 118 एलिमेंट हमारे पीरियोडिक टेबल में है और सभी एलिमेंट्स का अपना एटॉमिक नंबर है जो उसकी पहचान होती है, जो उसकी क्या होती है, आइडेंटिटी होती है। जैसे हम बच्चों का रोल नंबर होता है, रोल नंबर वन, रोल नंबर टू, और जब कभी भी टीचर अटेंडेंस लगाने आता है कहता है रोल नंबर वन, तुम लोग कहते हो प्रेजेंट सर, ठीक है। अब वो बात अलग है कि अगर बच्चा नहीं आया तो उसके दोस्त प्रेजेंट ही लगा देते हैं, यस सर प्रेजेंट सर, ठीक है। तो जैसे हर बच्चे का अपना रोल नंबर होता है, वो उसकी पहचान होती है, बिल्कुल वैसे ही हर एलिमेंट का अपना एटॉमिक नंबर होता है और वो उसकी क्या होती है, पहचान होती है। अच्छा चलो कुछ एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का जो एटॉमिक नंबर है ना वो कितना है, वन है। तो भैया हमेशा जब कभी भी हमें कहा गया कि वन नंबर एटॉमिक नंबर किसका है, मतलब हाइड्रोजन हमारे दिमाग में आना चाहिए, ठीक है। दूसरा जैसे लिथियम ले लेते हैं, लिथियम का एटॉमिक नंबर कितना है, तीन है, ठीक है। किसी दूसरे एलिमेंट का एटॉमिक नंबर थ्री नहीं होगा। हमेशा जब थ्री एटॉमिक नंबर की बात आएगी मतलब लिथियम है, ठीक है। जैसे मेरा रोल नंबर नाइनटीन था, तो जब कभी भी रोल नंबर नाइनटीन बुलाया जाता था ना तो हमेशा प्रेम बोलता था और कोई नहीं बोलने आता था, ठीक है। ओके, जब कहा जाए कि भैया एटॉमिक नंबर पांच किसका है तो हमेशा वो बोरॉन होता है, ठीक है। और कहा जाए कि एटॉमिक नंबर सात किसका होता है तो वो हमेशा नाइट्रोजन का होता है। सेवन एटॉमिक नंबर और किसी एलिमेंट का नहीं हो सकता है। जब कभी भी एटॉमिक नंबर आठ की बात करी जाए मतलब हमारे दिमाग में आ जाएगा कि ऑक्सीजन है। तो भैया जो एटॉमिक नंबर होता है ना वो उस एलिमेंट की आइडेंटिटी होती है, पहचान होता है। समझ में आया? बिल्कुल समझ में आ गया होगा। ओके, एटॉमिक नंबर बहुत सिंपल था, बहुत ही ज्यादा सिंपल था, जो हमने ऐसे चुटकियों में पढ़ लिया। अच्छा, मास नंबर क्या होता है, ये भी सोचते हो कि अरे भैया मास नंबर क्या होता है। देखो यार, जैसे तुम हो, ठीक है, तुम्हारा वजन कितना है, मेरा वजन अभी साठ किलो है, तो मेरा मास नंबर कितना हुआ, साठ किलो हुआ ना। तो बस ऐसे ही एटम्स का होता है। रदरफोर्ड ने हमें बहुत पहले कह दिया था कि भैया किसी भी एटम का जो वजन होता है ना वो उसके न्यूक्लियस में होता है। फॉर एग्जाम्पल ये इतना बड़ा सा एटम है, इसके अंदर बहुत सारे ऑर्बिट्स होंगे और छोटा सा एक न्यूक्लियस होगा, ठीक है। इसी न्यूक्लियस का जितना वजन होता है ना, ये इस पूरे एटम का वजन होगा। मान लो न्यूक्लियस का जो वजन है वो फाइव यूनिट है, तो इस पूरे एटम का जो वजन है वो भी फाइव यूनिट होता है। मतलब एटम का जो ज्यादातर वजन होता है ना वो न्यूक्लियस की वजह से होता है, और इलेक्ट्रॉन्स जो इन ऑर्बिट्स में होता है उसका वजन हम कंसीडर नहीं करते हैं, नेग्लिजिबल होता है। इसलिए न्यूक्लियस के अंदर क्या-क्या प्रेजेंट होता है आपको पता है, दो चीजें प्रेजेंट होती है न्यूक्लियस के अंदर। एक तो क्या होता है, देख लो ये न्यूक्लियस के अंदर क्या चीजें हैं, ये जो सर्कुलर चीजें दिख रही हैं ये है रास्ता, ऑर्बिट जिसको हम कहते हैं, ठीक है, जो न्यूक्लियस के चारों तरफ फैली रहती है। और न्यूक्लियस में क्या होता है, दो चीजें होती हैं, पहला प्रोटॉन्स होता है, ये रेड कलर वाला, और दूसरा न्यूट्रॉन्स होता है, ठीक है। तो अगर हमें किसी भी एटम का वजन निकालना हुआ तो हम लिख सकते हैं ना कि कितने प्रोटॉन्स हैं कितने न्यूट्रॉन्स हैं, इन दोनों को मिलाकर हो जाता है इस एटम का वजन। कैसे? क्योंकि रदरफोर्ड ने पहले ही कह दिया था कि न्यूक्लियस का वजन ही पूरे एटम का वजन होता है। तो न्यूक्लियस के अंदर दो चीजें हैं, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स, इन दोनों का वजन हमने पता कर लिया तो पूरे एटम का वजन पता चल जाएगा, ठीक है। तो इसलिए निकल कर आता है एक बहुत ही जबरा फॉर्मूला, जबरा फॉर्मूला, जबरा जानते हो ना, जबरा फैन हो गया, बस वही वाला फॉर्मूला आता है। एक जबरा फॉर्मूला आता है मास नंबर निकालने का। किसी भी एटम का अगर हमें मास नंबर निकालना है तो बस क्या करो, उस एटम के अंदर कितने प्रोटॉन्स हैं कितने न्यूट्रॉन्स हैं पता कर लो, ऐड कर दो, मास नंबर निकल आएगा। चलो एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल से आपको समझाते हैं। ए, जैसे ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन एक एलिमेंट है, आपको पता है। ऑक्सीजन के अंदर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होते हैं आठ। नंबर ऑफ प्रोटॉन्स को हम एटॉमिक नंबर भी कहते हैं, याद है ना, अभी मैंने पढ़ाया था अभी, ठीक है। तो ऑक्सीजन का जो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होते हैं वो आठ होता है और ऑक्सीजन का नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स भी आठ होता है। तो इसका मास नंबर कितना हो जाएगा, 16। इट्स सो सिंपल, 16 यू, ठीक है। अच्छा, एक और एलिमेंट लेते हैं, गोल्ड, सोना, आपने सुना जरूर होगा सोने का नाम, ठीक है। अच्छा, जो गोल्ड होता है ना, इसका एटॉमिक नंबर होता है 79, मतलब इसके अंदर 79 प्रोटॉन्स होते हैं और इसके अंदर कितने न्यूट्रॉन्स होते हैं आप समझ लो 118 प्रोटॉन, सॉरी न्यूट्रॉन्स होते हैं। तो इन दोनों को अगर हम ऐड करेंगे तो इसका पूरा जो मास नंबर निकल जाएगा वो कितना हो जाएगा, 197 यू, ठीक है। तो भैया नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स मिलकर मास नंबर हमें बताते हैं। तो मास नंबर भी कैलकुलेट करना आपको आ गया, बहुत सिंपल है। अगर आपको मास नंबर कैलकुलेट करने के लिए एग्जाम में देता है ना, तो आपको नंबर ऑफ प्रोटॉन्स भी दिया होगा, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स भी दिया होगा, बस इन दोनों को ऐड कर देना, मास नंबर आपका निकल आएगा। और अगर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स दिया है तो एटॉमिक नंबर भी निकल आएगा। नंबर ऑफ प्रोटॉन्स ही तो एटॉमिक नंबर होता है ना, तो एटॉमिक नंबर, मास नंबर दोनों हमने कैलकुलेट करना सीख लिया है। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि पीरियोडिक टेबल्स में एलिमेंट्स को किस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है। देखो साफ-साफ लिखा है कि in the notation for an atom the atomic number, mass number and symbol of the element are to be written as. जब कभी भी हम किसी भी एलिमेंट का सिंबल लिखते हैं ना, तो उसके साथ हम उसका मास नंबर और एटॉमिक नंबर बिल्कुल कुछ इस तरीके से लिखते हैं, बीच में सिंबल, उसका मास नंबर ऊपर और इसका एटॉमिक नंबर नीचे। जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, हाइड्रोजन का एग्जाम्पल लेते हैं। हाइड्रोजन का जो मास नंबर है वो वन होता है, ठीक है, और हाइड्रोजन का जो एटॉमिक नंबर होता है वो भी वन होता है। तो मास नंबर ऊपर और एटॉमिक नंबर नीचे। हमने कैलकुलेट करना तो सीख ही लिया है ना, मास नंबर, एटॉमिक नंबर, इन दोनों को कैलकुलेट करना सीख लिया है। तो जब कभी भी जहां भी पीरियोडिक टेबल में आप इन एलिमेंट्स का नाम देखोगे ना, तो मास नंबर ऊपर होता है और एटॉमिक नंबर कहां होता है, नीचे होता है। जैसे ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का मास नंबर 16 है और एटॉमिक नंबर है 1 नहीं बल्कि 8 है, यहां पर मिस्टेक से 1 हो गया होगा, ठीक है। ऐसे ही नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का मास नंबर 14 है और एटॉमिक नंबर 7 है जो कि नीचे लिखा जाता है। ऐसे ही कॉपर भी है, कॉपर का मास नंबर 63.5 है और एटॉमिक नंबर 29 है जो कि नीचे लिखा जाता है। तो बस इस वाले स्लाइड में हमें यह सीखना था कि भाई किसी भी एलिमेंट को आप लिखते कैसे हो, पहले उसका सिंबल, फिर ऊपर उसका मास नंबर और नीचे उसका एटॉमिक नंबर। ये तरीका होता है किसी भी एलिमेंट को लिखने का। और आपके पीरियोडिक टेबल में भी एलिमेंट्स को बिल्कुल इसी तरीके से लिखा गया है, ऊपर कोई नंबर लिखा होगा, नीचे कोई नंबर लिखा होगा, तो आप बस पहचान जाना ऊपर वाला नंबर मास नंबर होता है और नीचे वाला नंबर एटॉमिक नंबर होता है। मास नंबर मतलब कितने प्रोटॉन्स हैं और कितने न्यूट्रॉन्स हैं, इन दोनों को ऐड करके हमारा मास नंबर निकल जाता है। और एटॉमिक नंबर कितने प्रोटॉन्स हैं उस एटम में। समझ में आया? तो this is all about atomic number and mass number. Let's come to isotopes. Okay, अब बुक की पीडीएफ पर आ जाते हैं और यहीं से हम पढ़ेंगे टॉपिक नंबर 4.6 आइसोटोप्स क्या है। थोड़ा आइसोटोप्स के बारे में ना इस एनसीईआरटी में डिटेल में और थोड़ा इंटरेस्टिंग तरीके से बताया, जिससे आपको पढ़ने में बहुत मजा आएगा। ये आइसोटोप्स क्या है देखो, in nature a number of atoms of some elements have been identified which have the same atomic number but different mass number. फिर से देखना, same atomic number but different mass number। मतलब क्या कहा जा रहा है कि हमारी प्रकृति में ना बहुत सारे एलिमेंट्स के एटम्स ना अलग-अलग वजन के होते हैं, बस इन्हीं को हम आइसोटोप्स कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने हाइड्रोजन ले लिया, ठीक है। अब देखो हाइड्रोजन के तीन तरीके के एटम पाए जाते हैं। एक ऐसा एटम होता है जिसका वजन 1 होता है, एक ऐसा एटम होता है जिसका वजन 2 होता है, और हाइड्रोजन का ही एक ऐसा एटम होता है जिसका वजन 3 होता है। तो ये तीनों तो है हाइड्रोजन, बट अलग-अलग वजन के हैं, इनका जो मास नंबर है वो अलग है। बस इन्हीं को हम क्या कहते हैं, आइसोटोप्स ऑफ हाइड्रोजन। अभी हमारे करंट सिचुएशन में ना 80 एलिमेंट्स ऐसे हैं जिनके जो आइसोटोप्स हैं वो नेचुरली अकरिंग है, मतलब प्रकृति में पाए जाते हैं। 118 में 80 एलिमेंट्स ऐसे हैं जिनके आइसोटोप्स हमारे नेचर में प्रेजेंट हैं। बाकी जो बचते हैं एलिमेंट्स उनके आइसोटोप्स अपने जरूरत के अनुसार हम लैब में तैयार करते हैं। इन आइसोटोप्स का भी अपना काम होता है, वो मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा। बट आइसोटोप क्या होता है वो आपने समझ लिया। एक ही एलिमेंट के अलग-अलग एटम्स, और ये अलग-अलग क्यों होते हैं? क्योंकि इनका वजन अलग होता है। सिंपल सा मतलब है आइसोटोप का कि भैया कोई एक एलिमेंट है, जैसे हाइड्रोजन ले लिया हमने, इनका एटॉमिक नंबर एक ही होता है, एक। कोई भी हाइड्रोजन हो इनका एटॉमिक नंबर होता है एक, कोई भी हाइड्रोजन हो इनका एटॉमिक नंबर एक होता है, लेकिन इनका मास नंबर अलग-अलग हो सकता है, कोई का एक, कोई का दो, कोई का तीन। तो ये हो गए तीनों आइसोटोप्स ऑफ हाइड्रोजन। तो आइसोटोप का मतलब अभी तुम्हारे दिमाग में फीड हो चुका होगा कि आइसोटोप का मतलब क्या होता है, सेम एटॉमिक नंबर, लेकिन इनका वजन अलग-अलग हो जाता है, मतलब मास नंबर अलग होता है। चलो एग्जांपल लेते हैं। Take the case of hydrogen atom. जैसे मैंने हाइड्रोजन का एग्जांपल लिया था, वैसे यहां पर एनसीईआरटी में भी हाइड्रोजन का ही एग्जांपल दिया गया है। हाइड्रोजन के जो एटम्स होते हैं वो तीन अलग-अलग तरीके के होते हैं। एक होता है प्रोटियम, मतलब एक ऐसा हाइड्रोजन होता है जिसका वजन वन होता है। एक होता है ड्यूटेरियम, एक ऐसा हाइड्रोजन होता है जिसका वजन दो होता है। और एक ऐसा भी हाइड्रोजन होता है जिसको हम ट्रिटियम कहते हैं, यानी इसका जो मास नंबर है वो तीन हो जाता है। तीनों है हाइड्रोजन, कैसे? क्योंकि इनका एटॉमिक नंबर सेम है वन, वन और वन, लेकिन ये हाइड्रोजन के अलग-अलग तरीके के एटम है क्योंकि इनका वजन अलग-अलग है, बस इन्हीं को हम आइसोटोप्स कह देते हैं। इसमें देख लो कहा गया है कि एटॉमिक नंबर तीनों का वन है, लेकिन इनका मास नंबर वन, टू और थ्री है, बस इन्हीं को हम आइसोटोप्स कहते हैं। एक और एग्जांपल लेते हैं, क्लोरीन का ले लेते हैं और कार्बन का भी ले लेते हैं। देखो कार्बन के दो आइसोटोप्स होते हैं, एक होता है कार्बन ट्वेल्व और एक होता है कार्बन फोर्टीन। इनका प्रॉपर नाम ही यही है, कार्बन ट्वेल्व और कार्बन फोर्टीन। क्यों है ऐसा नाम? क्योंकि ये दो अलग-अलग तरीके के हैं, है तो कार्बन, है तो कार्बन, एटॉमिक नंबर सेम है, मतलब एक ही एलिमेंट है। देखो यार, एक एलिमेंट का ना एक ही एटॉमिक नंबर हो सकता है, मास नंबर अलग-अलग हो सकते हैं, एटॉमिक नंबर एक ही हो सकता है। तो कार्बन का एटॉमिक नंबर सिक्स, फिर से कार्बन का एटॉमिक नंबर सिक्स, लेकिन एक कार्बन का वजन बारह है और दूसरे कार्बन का वजन चौदह है, इनका मास नंबर अलग-अलग है, इसलिए ये कार्बन के आइसोटोप्स कहलाते हैं। देख रहे हो फर्क क्या है? बस हमेशा दिमाग में इतना रखो, एटॉमिक नंबर सेम होगा, मास नंबर अलग-अलग होगा, मतलब वजन अलग-अलग हो जाएंगे, एटॉमिक नंबर बस उतना ही होगा। क्लोरीन भी ले लेते हैं, एक और एग्जांपल ले लेते हैं आइसोटोप का। क्लोरीन का भी आइसोटोप काफी फेमस है, काफी काम में आता है। मैं आपको बताऊंगा कि आइसोटोप्स किस काम में आते हैं, ठीक है। क्लोरीन, अब देखो क्लोरीन भी दो आइसोटोप्स होते हैं क्लोरीन के, एक होता है क्लोरीन थर्टी फाइव और एक होता है क्लोरीन थर्टी सेवन। थर्टी फाइव, थर्टी सेवन का मतलब क्या है? है तो क्लोरीन ही, ठीक है। इसका एटॉमिक नंबर भी सेम होगा सेवनटीन सेवनटीन, बस मास नंबर अलग हो जाएगा। एक क्लोरीन का जो वजन है वो पैंतीस है और दूसरे क्लोरीन का जो वजन है वो थर्टी सेवन है, तो इन्हें हम आइसोटोप्स ऑफ क्लोरीन कहते हैं, आइसोटोप्स ऑफ कार्बन कहते हैं, आइसोटोप्स ऑफ हाइड्रोजन कहते हैं। तो अब तक हमने जो कुछ भी देखा, जितने भी एग्जांपल्स देखे, उसके बेसिस पर हमने एक चीज तो जान ली कि आइसोटोप्स किसे कहते हैं। डेफिनेशन है प्रॉपर आइसोटोप की कि भाई isotopes are defined as the atoms of the same element, मतलब एक ही एलिमेंट के एटम्स होते हैं। देखो क्लोरीन क्लोरीन एक ही एलिमेंट के एटम है, कार्बन कार्बन एक ही एलिमेंट है, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन एक ही एलिमेंट है और एक ही एलिमेंट के अलग-अलग तरीके के एटम्स हैं। अलग-अलग तरीके के क्यों हैं? क्योंकि इनका एटॉमिक नंबर बिल्कुल सेम होता है और इनका मास नंबर डिफरेंट हो सकता है, इनका वजन अलग होता है। तो बिल्कुल प्रॉपर डेफिनेशन आइसोटोप की क्या है, यहां से लेकर यहां तक कि भाई आइसोटोप जो होते हैं उनका सेम एटॉमिक नंबर होता है, लेकिन जो मास नंबर होता है वो अलग-अलग होता है, ठीक है। इसलिए हम कह सकते हैं कि we can say that there are three isotopes of hydrogen atom, जिनका नाम प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम है। वैसे कहते तो तीनों को हाइड्रोजन ही है, बट हाइड्रोजन 1, हाइड्रोजन 2 और हाइड्रोजन 3, ये तीन अलग-अलग तरीके के क्यों? क्योंकि इनका वजन अलग-अलग है, सिंपल, ठीक है। तो एक ही एलिमेंट के अलग-अलग वजन वाले एटम को हम उस एलिमेंट का आइसोटोप कह देते हैं। तो आइसोटोप क्या है ये आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। चलो आगे बढ़ते हैं। Many elements consist of a mixture of isotopes. अब देखो यहां पर एक समस्या है। समस्या क्या है कि भाई कई सारे ऐसे एलिमेंट्स होते हैं ना जिनके आइसोटोप्स मिक्स होते हैं। जैसे क्लोरीन ही ले लेते हैं, ठीक है। अगर मान लो हमने थोड़ा सा क्लोरीन लिया, कहीं से भी हमने मान लो आधा किलो या 100 ग्राम या 10 ग्राम क्लोरीन उठा लिया ना, तो उसमें क्लोरीन 35 और क्लोरीन 37 दोनों मिक्स होते हैं, ठीक है। तो इसमें एक भारी समस्या है। समस्या क्या है वो मैं आपको आगे बताता हूं। इसके पहले यह जान लेना कि आइसोटोप हमेशा प्योर सबस्टेंस होते हैं, चाहे क्लोरीन 35 हो या क्लोरीन 37 हो, ये होता है एकदम प्योर क्लोरीन। और जो क्लोरीन की प्रॉपर्टी होती है वो ये दोनों शो करते हैं, क्लोरीन 35 भी और क्लोरीन 37 भी। होता दोनों क्लोरीन है, बस फर्क इनके वजन में है। एक क्लोरीन का वजन 35 और दूसरे क्लोरीन का वजन 37। देखो बहुत मेन डिफरेंस बताया गया है कि आइसोटोप्स में अंतर क्या होता है। जैसे, अ, क्लोरीन 35, क्लोरीन 37, इनमें अंतर क्या है? इनकी केमिकल प्रॉपर्टी सिमिलर होती है लेकिन इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज अलग होती हैं। केमिकल प्रॉपर्टीज सिमिलर क्यों होती हैं? क्योंकि ये एक ही एलिमेंट के हैं। तो क्लोरीन का मतलब क्लोरीन होगा, चाहे वो क्लोरीन 35 हो या क्लोरीन 37 हो, वो होगा सॉलिड ही, लिक्विड नहीं हो जाएगा कि क्लोरीन 35 सॉलिड है और क्लोरीन 37 लिक्विड है। इनके केमिकल प्रॉपर्टीज में कोई अंतर नहीं आएगा, ये दोनों कहलाएगा क्लोरीन ही, बट इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज अलग है। हमारी फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या है? हमारा वजन हमारी फिजिकल प्रॉपर्टी है, हमारा कलर हमारी फिजिकल प्रॉपर्टी है। बिल्कुल वैसे ही क्लोरीन का फिजिकल प्रॉपर्टी उसका वजन होता है और अलग-अलग होता है। तो भैया आइसोटोप्स की जो केमिकल प्रॉपर्टी होती है वो सेम होता है, क्यों? क्योंकि ये एक ही एलिमेंट है, ठीक है। फिजिकल प्रॉपर्टीज अलग होता है, ये क्यों होता है? क्योंकि इनका वजन अलग-अलग है। समझ में आया? चलो आगे बढ़ते हैं क्लोरीन का ही एग्जांपल लेते हुए कि chlorine occurs in nature in two isotopic forms. जो क्लोरीन होता है वो दो अलग-अलग फॉर्म्स में पाया जाता है, यानी हम कह सकते हैं कि क्लोरीन के दो आइसोटोप्स होते हैं, जैसा मैंने आपको बताया।
एक आइसोटोप का वजन 35 होता है, इसको हम क्लोरीन 35 कहते हैं, और एक आइसोटोप का वजन 37 होता है, इसको हम क्लोरीन 37 का नाम देते हैं। और ये हमारे नेचर में ना थ्री रेशियो वन में प्रेजेंट है, यानी जो क्लोरीन 35 है ये 75% हमारे नेचर में पाया जाता है और क्लोरीन 37 केवल 25% हमारे नेचर में पाया जाता है। मतलब अगर क्लोरीन ज्यादा, कौन सा क्लोरीन पाया जाता है, ये क्लोरीन 35, और बहुत कम कौन सा क्लोरीन पाया जाता है, क्लोरीन 37। ये 75 और 25 के रेशियो में है, ठीक है। अब यहां पर आपके सामने ऑब्वियसली मतलब अपने आप आपके मन में एक क्वेश्चन आ जाएगा कि भैया क्लोरीन दो अलग-अलग वजन के होते हैं, 35 और 37, तो इसका एक्चुअल वजन हम क्या लेंगे, इसका वजन 35 लेंगे कि 37 लेंगे, क्या वजन होगा इसका? तो भाई जब कभी ऐसा केस आता है कि किसी भी एलिमेंट के दो से ज्यादा आइसोटोप्स होते हैं ना, उसमें हम एवरेज निकालते हैं। देखो कैसे, the mass of an atom of any natural element, तिरानवे नेचुरल एलिमेंट है हमारे पास, 93 नेचुरल एलिमेंट है, as the average mass of all the naturally occurring atom of that element. कहा गया है कि हमारे पास 93 पूरे एलिमेंट्स हैं जो नेचुरली अकरिंग हैं। इन 93 एलिमेंट्स का अपना अलग-अलग कम से कम एक आइसोटोप तो है ही। जब इन एलिमेंट्स का वजन हमें निकालना होता है तो हम उन सभी का क्या लेते हैं, एवरेज मास लेते हैं। अब एवरेज मास निकालने का भी अपना एक फॉर्मूला है, वो कैसे निकालते हैं वो मैं आपको बता, बताता हूं, ठीक है। कहा गया कि if an element है नो आइसोटोप्स, बहुत ही सिंपल सी बात है। अगर कोई भी एलिमेंट है, अगर उसके दो अलग-अलग रूप हैं, जैसे क्लोरीन 35 और क्लोरीन 37, ठीक है, और कई ऐसे भी एलिमेंट होते हैं जो हमेशा सिर्फ एक ही फॉर्म में अवेलेबल होते हैं, जैसे नाइट्रोजन ही ले लेते हैं, नाइट्रोजन केवल नाइट्रोजन 14 ही अवेलेबल है, पूरा मिलाकर एक ही नाइट्रोजन है, इसका कोई आइसोटोप नहीं है, ठीक है। तो कहा गया है कि जिस एलिमेंट का कोई आइसोटोप नहीं होता है, अगर हमें उसका वजन निकालना हुआ तब तो बहुत सिंपल है, कैसे निकालेंगे, sum of protons and neutrons in it. मैंने आपको बताया है कि भाई टोटल नंबर ऑफ एटम क्या होता है, उसके अंदर जितने प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स प्रेजेंट हैं, बस यही इसका वजन हो जाता है। ये फॉर्मूला केवल उस एलिमेंट पे अप्लाई होता है जिसका आइसोटोप नहीं है। लेकिन अगर किसी एलिमेंट का आइसोटोप है, अगर किसी एलिमेंट के एटम्स अलग-अलग वजन के हैं, जैसे क्लोरीन 35, 37, हाइड्रोजन 1, हाइड्रोजन 2, हाइड्रोजन 3, ऐसे ही एक और ले लेते हैं, आ, हमारा कार्बन हो गया, कार्बन 6 हो गया, कार्बन 12 हो गया। तो भाई जब आइसोटोप प्रेजेंट है किसी एलिमेंट का, जैसे हाइड्रोजन का भी आइसोटोप है, क्लोरीन का भी आइसोटोप है, कार्बन का भी आइसोटोप है, तो इसमें कंफ्यूजन है, 35 लें इसका वजन कि 37 लें, हाइड्रोजन में भी कंफ्यूजन है, इसका वजन 1 ले, 2 ले कि 3 ले, ऐसे ही कार्बन में भी कंफ्यूजन है, इसका वजन 6 ले या 12 ले। तो भाई यहां पर निकालते हैं हम क्या, Then we have to know the percentage of each isotopic form and then the average mass is calculated. जब अलग-अलग वजन वाले एटम्स प्रेजेंट होते हैं एक ही एलिमेंट के अंदर, जैसे मैंने बताया क्लोरीन के अंदर 35 वजन वाला भी है और क्लोरीन के अंदर 37 वजन वाला भी क्लोरीन है, तो इसमें क्या किया जाता है, हमें पता करना होता है कि कितने परसेंटेज ये अवेलेबल है। जैसे यहां पर बता दिया गया था क्लोरीन का, क्लोरीन 75% अवेलेबल है, क्लोरीन जो 35 है वो 75% अवेलेबल है और क्लोरीन 37 25% अवेलेबल है। तो हमें इनका एवरेज निकालने के लिए इनका परसेंटेज पता होना चाहिए, बस फिर हम इनका एवरेज निकाल लेते हैं। चलो फॉर्मूला मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप किसी भी एलिमेंट के आइसोटोप का एवरेज मास किस फॉर्मूले से निकालते हो। अब देखो एवरेज निकालना है कि the average atomic mass of chlorine atom on the basis of the above data will be calculated as here. ठीक है, अब इनका एक प्रॉपर फॉर्मूला होता है, मैं आपको निकाल कर दिखाता हूं कि क्लोरीन दो फॉर्म में अवेलेबल है, क्लोरीन 35 और क्लोरीन 37। अगर हमें इनका एवरेज मास निकालना हुआ तो कैसे निकालेंगे? सिर्फ आपको दो चीजें पता होनी चाहिए। पहली कि परसेंटेज, कितने परसेंटेज में क्लोरीन 35 प्रेजेंट है और कितने परसेंटेज में क्लोरीन 37 प्रेजेंट है। चलो, और दूसरी चीज हमें पता होना चाहिए इनका वजन कितना है। जैसे क्लोरीन हमारा 35 का पता है कि एक का जो वजन है वो 35 है और दूसरे का जो वजन है वो 37 है। ये दोनों चीजें अगर हमें पता हुई तो हम मास निकाल लेंगे किस फॉर्मूले से, इस फॉर्मूले से। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले हम एटम 1, मतलब पहला एटम क्लोरीन का, उसका वजन 35, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाई परसेंटेज, कितने परसेंटेज में क्लोरीन 35 अवेलेबल है, कितने परसेंटेज में है क्लोरीन 35, 75% पाया जाता है। तो परसेंट मतलब हमें पता है 75 बाई 100, आपको मैथमेटिक्स में पढ़ाया गया होगा किसी चीज का परसेंट, यानी अगर एक परसेंट है मतलब का क्या है, वन अपॉन हंड्रेड है, दो परसेंट है मतलब क्या है, टू अपॉन हंड्रेड है, ठीक है, तीन परसेंट किसी चीज अवेलेबल है मतलब थ्री अपॉन हंड्रेड है, तो किसी चीज का परसेंटेज मतलब उस चीज का 100, ठीक है। तो इसका प्रॉपर फॉर्मूला ये होता है कि एटम 1 का जो वजन है, एटम 1 का वजन 35 है, क्लोरीन का जो पहला एटम होता है उसका वजन 35 होता है, मल्टीप्लाइड बाई कितने परसेंटेज, 75% यानी 75 बाई 100 प्लस जो दूसरा एटम है क्लोरीन का उसका वजन कितना है, 37 है, और मल्टीप्लाइड बाई ये कितने परसेंटेज में अवेलेबल है, 25% यानी 25 बाई 100। बस इस चीज को तुम कैलकुलेट कर लो, तुम्हारा एवरेज क्लोरीन का जो मास है, जो वजन है, वो निकल जाएगा। जैसे, अ, अगर हम 75 और 100 को काटते हैं तो 25 थ्री जा 75 होता है और 25 फोर जा 100 होता है, ठीक है। तो 35, थोड़ा और डिटेल में इसको लिखते हैं, 35 मल्टीप्लाइड बाई 3 अपॉन 4 और प्लस 25 वन जा 25, 25 फोर जा 100 यानी 37 मल्टीप्लाइड बाई 1 अपॉन 4। तो 35 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा 105 और नीचे 4 है तो 105 अपॉन 4 प्लस 37 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा 37 और नीचे 4 है तो 4, इन दोनों का इक्वल अगर कर देंगे हम तो 105 प्लस 37 हो जाता है 142 अपॉन 4, और इसको अगर हमने पॉइंट में कन्वर्ट कर दिया तो ये हो जाता है क्लोरीन का atomic mass, average atomic mass. तो एवरेज एटॉमिक मास का मतलब क्या होता है पता है तुम्हें? This does not mean that any one atom of chlorine has a fractional mass of 35.5। अब देखो इसका मतलब ये नहीं है मैंने क्लोरीन का एवरेज मास निकाल लिया तो इसका मतलब ये नहीं है कि क्लोरीन का एक एटम 35.5 का होता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसका मतलब ये है कि भैया हम अगर कुछ अमाउंट ऑफ क्लोरीन लेंगे, फॉर एग्जांपल हमने इतना क्लोरीन ले लिया, हमने मान लो 100 ग्राम क्लोरीन पूरा ले लिया, तो इसके अंदर दोनों क्लोरीन अवेलेबल हैं, क्लोरीन 35 भी अवेलेबल है और क्लोरीन 37 भी अवेलेबल है, इसलिए हम इनके एवरेज वजन का यूज करते हैं और वो कितना है 35.5 यू। तो एवरेज निकालना आपको आ गया। एवरेज निकालने का फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया क्या है, एटम 1 का कितना मास है इंटू कितने परसेंटेज में वो अवेलेबल है, प्लस एटम 2 का कितना मास है और इंटू कितने परसेंटेज में वो अवेलेबल है। बस यही होता है एवरेज मास निकालने का formula. Now applications of isotopes. अब आपकी क्लास 9 के बुक में आइसोटोप एक अलग टॉपिक दिया हुआ है, मतलब आपके जीवन में इसका कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो काम होगा, बिल्कुल काम है। आइसोटोप्स हमारी डे टू डे लाइफ में बहुत काम आती हैं। कहां पर काम आती हैं, इनके एप्लीकेशंस पढ़ते हैं, इनका प्रयोग कहां होता है इसको देखते हैं। Since the chemical properties of all the isotopes of an element are the same, normally we are not concerned about taking a mixture. अब भाई किसी भी एलिमेंट का आइसोटोप हो गया, मान लो कार्बन 12 और कार्बन 14, ये दो आइसोटोप्स होते हैं कार्बन के, और जब कभी भी हमें कार्बन लेना हुआ ना तो हम कार्बन 12 और 14 मिला कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि भाई 12 लोगे तब भी कार्बन का ही काम करेगा, 14 लोगे तब भी कार्बन का ही काम करेगा, क्योंकि इनकी केमिकल प्रॉपर्टी सिमिलर होती है। जब कभी भी हमें कार्बन लेना हुआ किसी काम के लिए तो हम 12 14 दोनों मिलाकर लेंगे, अलग-अलग आइसोटोप्स लेने का कोई मतलब नहीं है क्योंकि काम दोनों एक ही करेंगे। लेकिन कुछ आइसोटोप्स ऐसे होते हैं ना जिनकी स्पेशल प्रॉपर्टीज होती है, जिनको अलग से वरदान मिला होता है किसी स्पेशल काम के लिए। जैसे कुछ आइसोटोप्स का नाम मैं आपको बताता हूं। An isotope of uranium is used as a fuel in nuclear reactors. एक यूरेनियम का आइसोटोप होता है जिसको हम यूरेनियम 235 कहते हैं। इसका नाम यूरेनियम 235 क्यों है? क्योंकि इसका जो मास नंबर है यूरेनियम का वो 235 है, ठीक है। वैसे नॉर्मल यूरेनियम के मुकाबले ये जो यूरेनियम 235 आइसोटोप है ना, ये नेचर में केवल 0.7% अवेलेबल है, बहुत रेयरली हमें मिलता है।
और इसका यूज हम क्या करते हैं पता है, जो न्यूक्लियर पावर प्लांट्स होते हैं उनको चलाने के लिए फ्यूल चाहिए, एनर्जी चाहिए, और वो एनर्जी उन्हें यूरेनियम 235 देता है। आपको पता है ना, न्यूक्लियर पावर प्लांट्स ऐसे बड़े-बड़े न्यूक्लियर पावर प्लांट्स लगे होते हैं, ये क्या काम करते हैं, ये न्यूक्लियर फिजन का काम करते हैं, मतलब न्यूक्लियस को तोड़ने का काम करते हैं, ठीक है। तो यूरेनियम 235 न्यूक्लियर रिएक्टर्स में फ्यूल का काम करता है। ये यूरेनियम का केवल ये वाला आइसोटोप ही कर पाएगा, सभी यूरेनियम फ्यूल का काम नहीं कर पाएंगे। केवल यूरेनियम का ये जो 235 वाला आइसोटोप होता है ना, केवल वही न्यूक्लियर पावर प्लांट को चलाने के लिए काम में आता है। तो यूरेनियम का ये आइसोटोप बहुत ही ज्यादा यूजफुल है। अच्छा, दूसरा भी an isotope of cobalt. Cobalt एक मेटल होता है और कोबाल्ट का जो कोबाल्ट 60, कोबाल्ट 60 करके एक इसका आइसोटोप है, ये किस काम में आता है, ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर के काम में आता है। क्या किया जाता है ना, कोबाल्ट 60 से गामा रेज निकाला जाता है। आपको पता है अलग-अलग तरीके के रेज होते हैं, बीटा रेज, गामा रेज। तो वैसे ही कोबाल्ट 60 जो मेटल है ना, इससे गामा रेज निकाला जाता है और इन, इन रेज को ना सीधा उस पेशेंट के बॉडी पर गिराया जाता है जिसको कैंसर है। तो जो कोबाल्ट 16 है ना, ये कैंसर को ठीक कर सकता है। तो कोबाल्ट का केवल कोबाल्ट 60, कोबाल्ट 60 नाम क्यों रखा गया है, क्योंकि भाई कोबाल्ट अलग-अलग आइसोटोप्स में पाए जाते हैं और ये वाला जो आइसोटोप है कोबाल्ट 60, मतलब इसका मास नंबर 60 है, इसका वजन 60 है। केवल कोबाल्ट 60 ही कैंसर को ट्रीट करने में समर्थ है, बाकी कोबाल्ट कैंसर को ट्रीट नहीं करते हैं, ठीक है। अच्छा, ऐसे ही एक और यूजफुल, अ, आइसोटोप है आयोडीन का आइसोटोप। ये आयोडीन का आइसोटोप और इसका नाम होता है आयोडीन 131। ये आयोडीन का वो आइसोटोप है ना जो ग्वाइटर को ट्रीट कर देता है। आपका जो थायराइड ग्लैंड होता है, जहां से आपकी आवाज निकलती है, गले पे हाथ रखो कुछ तो निकला हुआ है ना, एडम्स एप्पल जिसको हम कहते हैं, उसी के अंदर थायराइड ग्लैंड होता है, ठीक है। अगर किसी को ग्वाइटर हो गया, उसका गला बहुत बढ़ जाता है, बहुत सूज जाता है, तो ग्वाइटर को ठीक करने में ना आयोडीन 131 आइसोटोप का काफी बड़ा हाथ होता है। वैसे आयोडीन 131 अगर हमारे ब्रेन में ट्यूमर है, अगर हमारे लीवर में ट्यूमर है, तो इस चीज का भी पता लगाने के लिए इसका यूज होता है। तो भाई आइसोटोप्स का अपना अलग-अलग काम हो सकता है। यूरेनियम इसका एक, अ, आइसोटोप है, जैसा मैंने बताया था 235, ये क्या काम में आता है, पावर प्लांट में काम में आता है। कोबाल्ट 60 इसका अपना अलग काम है, कैंसर को ट्रीटमेंट करने के काम में आता है। आयोडीन 131 इसका अलग काम है, ये ग्वाइटर को ट्रीट करने में काम में आता है, ठीक है। तो इनका अपना अलग-अलग एप्लीकेशंस है। अब हम बढ़ते हैं एक बहुत ही छोटा सा टॉपिक जिसको हम आइसोबार्स कहते हैं।
इस चैप्टर के आखिरी टॉपिक, टॉपिक नंबर 4.6.1 पर आते हैं और इसमें हम पढ़ेंगे आइसोबार्स क्या हैं। आपके क्लास नाइन्थ के साइंस में आइसोबार्स का बस एक बेसिक इंट्रोडक्शन है, इसके बारे में एडवांस लेवल में हम टेंथ से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। आइसोबार्स को मैं एक बहुत ही आसान भाषा में आपको समझाता हूं। देखो आइसोबार्स ना दो शब्दों से मिलकर बना है, एक तो है आइसो। अब देखो आइसो का मतलब क्या होता है, आइसो का मतलब होता है सेम, ये ग्रीक लैंग्वेज है, ग्रीक लैंग्वेज में आइसो का मतलब होता है सेम, ठीक है। और बार्स का मतलब क्या होता है, बार्स का मतलब होता है वजन यानी मास, ठीक है। तो आपको क्लियरली पता चल रहा है कि भाई ऐसे एटम्स जो सेम वजन के हो, मतलब अलग-अलग एटम्स जो सेम वजन के हो, उन्हें हम आइसोबार्स कहते हैं। सिंपल सा मतलब है, ठीक है। चलो एक एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। हम लेते हैं सल्फर। अब आपको नोटिस करना है कि मैं आने वाले और भी कुछ एग्जांपल्स दूंगा, उसमें क्या सेम है। आपको पता होना चाहिए कि ये जो एलिमेंट है, एलिमेंट का जो सिंबल होता है वो बीच में लिखा जाता है, ये मास नंबर होता है और ये होता है एटॉमिक नंबर यानी Z, इसको हम परमाणु संख्या भी कहते हैं, ठीक है। और मास नंबर का मतलब तो पता होगा आपको कि कितना वजन है, ठीक है, इस पूरे सल्फर एटम का कितना वजन है, इसको हम ऊपर यानी मास नंबर से पढ़ते हैं, ठीक है। मैं और आपको एग्जांपल्स दिखाता हूं और आपको बस इतना पता लगाना है कि इनमें सेम क्या है। दूसरा लेते हैं हम पोटेशियम, ठीक है, कैल्शियम। नोटिस करते चलो सेम क्या है, सल्फर लिया, पोटेशियम लिया, कैल्शियम लिया और लेते हैं क्लोरीन का एटम और एक और लेते हैं आर्गन का एटम। अच्छा फटाफट देखो, मैं तुम्हें दो सेकंड देता हूं, बताओ इसमें क्या सेम है। एग्जैक्टली ऊपर वाला हमें सेम है सबका, 40 40 40 40। तो ये क्या है, ये है हमारा मास नंबर। क्या है ये, ये है हमारा मास नंबर। तो भैया ये इन एग्जाम्पल से हमने क्या नोटिस करा, तीन चीजें। सबसे पहला एटम्स ऑफ डिफरेंट एलिमेंट्स, यानी आपको दिख रहे हैं ये अलग-अलग एलिमेंट्स के एटम है, एक सल्फर का है, एक पोटेशियम का है, एक कैल्शियम का है, क्लोरीन का है, आर्गन का है, अलग-अलग एलिमेंट्स के एटम है। पहली चीज हमने ये नोटिस करी। दूसरा हमने नोटिस करा कि इनका मास नंबर बिल्कुल सेम है, सबका 40 है, मतलब इन सभी एटम्स का जो वजन है वो 40 यूनिट है, ठीक है। और एक चीज और हमने नोटिस करी कि इनका एटॉमिक नंबर अलग-अलग है, ये तो साफ-साफ दिख रहा है, 16, 19, 20, 17, 18 अलग-अलग है ना। जब एलिमेंट्स बदलेंगे ना तो उनका एटॉमिक नंबर बदलता है, ये फिक्स है। तो तीन चीजें हमने यहां से नोटिस करी, बस यही तो है आइसोबार्स। आइसोबार्स किसे कहते हैं, जो अलग-अलग एलिमेंट्स के एटम हो लेकिन उनका मास नंबर सेम हो और एटॉमिक नंबर अलग-अलग हो। तो यहीं से निकल कर आती है हमारी धमाकेदार सी डेफिनेशन। क्या है भैया, एटम ऑफ डिफरेंट एलिमेंट्स। देखो साफ साफ लिखा है कि atom of different elements having different mass number but same atomic number, यानी मास नंबर सेम है, एटॉमिक नंबर अलग-अलग है और डिफरेंट एलिमेंट्स के एटम होने चाहिए, बस उन्हीं को हम आइसोबार्स कहते हैं। तो this is the basic introduction about isobars. Isobars और आइसोटोप्स में बस इतना ही फर्क है। आइसोटोप्स में क्या होता है ना, ये सेम होता है, एटॉमिक नंबर सेम होता है, आइसोटोप्स जो इसके पहले हमने पढ़ा उसमें एटॉमिक नंबर सेम होता है, लेकिन आइसोबार में क्या है, मास नंबर सेम है, जस्ट अपोजिट है, ठीक है, समझ में आया। तो this is all about this chapter structure of atom. I hope you have loved this chapter. मैंने इस चैप्टर में ना जितने भी अपना दिमाग का यूज करके थोड़ा बहुत एनिमेशन कर सकता था वो मैंने आपको इजी बनाने के लिए किया है। भाई एफर्ट के लिए तो सब्सक्राइब बनता है ना, तो सब्सक्राइब करके जाना, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के लिए, तब तक बाय बाय, टेक केयर, ख्याल रखिए अपना एंड जय हिंद।